जय हिंद, मैं हूं संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं Agri Mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPSC agriculture Pre-Exam के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। स्पेशल सेशन का ये पार्ट 21 है। अभी तक 20 वीडियोस हो चुकी हैं, तो जिन स्टूडेंट्स ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में रहने वाली है और ये वीडियो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। इस वीडियो में हम टॉप 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं और उनसे जुड़े हुए कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का भी डिस्कशन करते हैं और वीडियो के लास्ट में हम क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में भी चर्चा करते हैं। तो जल्दी से इस वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और इस वीडियो के साथ ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को जोड़िए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है N C O F is situated at. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, हिंदी में बात करेंगे तो पूछ रहा है एन सी ओ एफ कहाँ स्थित है, यानी कहाँ पर ये स्थित है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए। जो एन सी ओ एफ है, सबसे पहले तो इसका पूरा नाम हम जान लेते हैं। एन सी ओ एफ का मतलब है national centre of organic farming. ये आपको याद रखना है, एन सी ओ एफ यानी कि national centre of organic farming, इसका ये पूरा नाम है। और ये जो है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में ये स्थित है। ये जगह भी आपको याद रखना है, परीक्षा के हिसाब से ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 2 पे हम बात करेंगे। तो यहाँ पे बात हो रही है depth of water required by a crop is known as, यानी फसल की एक निश्चित गहराई तक जल मांग कहलाती है। यानी इस प्रश्न में ये बात हो रही है कि मान के चलिए ये आपका खेत है, इसमें आपकी ये फसल खड़ी हुई है, इसको एक निश्चित गहराई तक पानी की इसको आवश्यकता होगी, इसकी एक जल मांग होगी, वाटर रिक्वायरमेंट होगी एक निश्चित गहराई तक। इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं डेल्टा। तो यही इस क्वेश्चन में पूछ रहा था कि एक निश्चित गहराई तक, अ, फसलों की जो जल मांग होती है उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं डेल्टा। इसको आपको याद रखना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और अगर हम ड्यूटी की बात करेंगे तो ड्यूटी को और जान लें, तो ड्यूटी जो होता है वो होता है area irrigated by 1 cusec discharge of water, ये ड्यूटी होता है, ठीक है। और इसका जो आंसर होगा वो होगा डेल्टा, ठीक। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 3 पे, most extensively grown fruit crop in the world is, यानी दुनिया की सबसे ज़्यादा सघन फल खेती वाली फसल है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो आंसर होगा वो होगा मैंगो यानी आम। आम जो है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा सघन खेती वाल, अ, फसल, फल खेती वाली फसल है, जो कि आपको इसको याद रखना है।
जो भी स्टूडेंट्स सीरियसली एग्रीकल्चर की स्टडीज़ कर रहे हैं उनके पास साथ-साथ नाबार्ड क्लियर करने का भी मौका है, क्योंकि सिलेबस 70% सेम होता है, तो आप एग्रीकल्चर एग्ज़ाम के साथ नाबार्ड का भी अटेम्प्ट दे सकते हो। अटेम्प्ट देने में कोई बुराई नहीं है। इनफैक्ट आप फ्री स्टडी मटेरियल और टेस्ट ट्राई कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगी। एक बार ज़रूर free registration करके ट्राई करके ज़रूर देखें। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर चार की। यहाँ पे बात हो रही है फैमिली ऑफ टर्मेरिक, यानी कि हल्दी का परिवार। यहाँ पे पूछ रहा है कि हल्दी का जो परिवार है वो क्या है या क्या होता है। कुल की भी अगर हम बात करें, कहीं-कहीं कुल भी लिखा रहता है, बात एक ही है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा जिंजीबरेसी। आपको याद रखना है जो टर्मेरिक है वो जिंजीबरेसी फैमिली की होती है और अदरक भी इसी फैमिली का होता है। तो आपकी परीक्षा के हिसाब से क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच पे। यहाँ पे बात हो रही है इरिगेशन इफिशियंसी की और क्वेश्चन है irrigation efficiency of loamy soil, यानी लोमी मृदा की सिंचाई दक्षता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी और इसका जो आंसर है वो है सत्तर परसेंट। याद रखिएगा लोमी जो सॉइल होती है उसकी इरिगेशन इफिशियंसी सत्तर परसेंट होती है और ये हाईएस्ट इरिगेशन इफिशियंसी होती है, इसको भी आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छः की। इसमें बात हो रही है protein content in white rice is, यानी सफ़ेद धान में प्रोटीन की मात्रा होती है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और सब लोग जानते हैं कि जो राइस होता है सफ़ेद राइस, इसमें छः से सात परसेंट जो होता है प्रोटीन की मात्रा होती है। आपको इसको याद रखना है, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं परीक्षा में। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सात, in which mineral phosphorus fixing is lowest, यानी कौन से खनिज में फास्फोरस स्थिरीकरण न्यूनतम होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और जानेंगे क्या होगा इसका सही आंसर। यहाँ पे न्यूनतम की बात कर रहा है, यानी कि लोएस्ट फास्फोरस फिक्सिंग मिनरल कौन से मिनरल में होता है ये इसमें पूछ रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो होगा illite. Lowest phosphorus fixing lowest होता है इलाइट में। अगर यहाँ पे बात करता कि हाईएस्ट फास्फोरस फिक्सिंग मिनरल कौन सा होता है तो फिर हमारा आंसर जो होता वो हो जाता क्योलिनाइट, लेकिन यहाँ पे वो लोएस्ट की बात कर रहा है इसलिए यहाँ पे आंसर इलाइट आएगा। दोनों पॉइंट्स को अच्छे से क्लियर करके रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई सारी परीक्षाओं में भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर आठ पे। यहाँ पे बात हो रही है फादर ऑफ सॉइल टैक्सोनॉमी, यहाँ पे पूछा गया है, यानी कि सॉइल टैक्सोनॉमी के जनक हैं, यहाँ पे उनका नाम पूछा गया है और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डॉक्टर गाय डी स्मिथ, जो हैं फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहलाते हैं। इन, इस नाम को आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नौ पे। यहाँ पे बात हो रही है silver shoot and onion leaf like symptom in rice is caused by. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। हिंदी में अगर हम बात करें तो यहाँ पे बात हो रही है सिल्वर शूट और प्याज की पत्तियों जैसे लक्षण धान में के कारण से होते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बनता है। पहली बात तो आपको ये पॉइंट को भी याद रखना है कि प्याज की पत्तियों जैसे लक्षण कौन सी फसल में दिखाई देते हैं, तो हमको ये भी याद रखना होगा कि ये धान में भी दिखाई देते हैं, या फिर हम इसको सिल्वर शूट सिम्टम भी कहते हैं, ये धान में दिखाई देता है और ये जो है गाल मीज के कारण ये उत्पन्न होते हैं ये लक्षण। ठीक है, तो ये हमको याद रखना है। आंसर इसका होगा गाल मीज। ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दस पे। यहाँ पे बात हो रही है Pansukh is a physiological disorder of, यानी पानसुख खालिस्तान का एक विकार है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है आपकी परीक्षा में। और इसका जो आंसर होगा सब लोग जानते हैं, पानसुख जो है जो, जो कि एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ये है पेडी का या धान बोल दो या फिर राइस, ये बात एक ही है, इन तीनों का नाम अलग-अलग नाम है। धान, धान बोल दो, राइस या पेडी, ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है पानसुख रोग धान का। ठीक, याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। यहाँ पे बात हो रही है ascochyta blight of gram is, यानी चने का एस्कोकाइटा ब्लाइट है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में ये बात हो रही है कि जो चने का एस्कोकाइटा ब्लाइट जो रोग होता है वो सीड बोर्न है या फिर सॉइल बोर्न है या दोनों है या फिर इनमें से कोई नहीं है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वो है बोथ, यानी जो एस्कोकाइटा ब्लाइट डिसीज होती है चने में वो सीड बोर्न और सॉइल बोर्न दोनों होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए, याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की हम बात करेंगे। यहाँ पे I R D P programme की यहाँ पे बात हो रही है, यानी कि integrated, integrated rural development programme, इसको शॉर्ट में I R D P भी कहा जाता है। और ये यहाँ पे पूछ रहा है किस सन में ये वर्ष में ये चालू किया गया था, शुरुआत हुई थी। यानी हिंदी में अगर हम बात करें तो एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष में हुई। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उन्नीस सौ अठहत्तर, यानी कि I R D P जो है वो नाइनटीन सेवेंटी एट में स्टार्ट किया गया था। याद करिए, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह, RNA was first synthesised by, यानी आरएनए को पहली बार सिंथेसाइज के द्वारा किया गया। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, और इसका जो सही आंसर है वो है एस ओकोवा 1969, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह पे। यहाँ पे बात हो रही है guttation is caused due to, यानी गटेशन के कारण से होता है। गटेशन एक आ, समस्या होती है पौधों में, वो किस कारण से होता है ये इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, और आंसर है रूट प्रेशर। सब लोग जानते हैं जो गटेशन की समस्या होती है वो रूट प्रेशर के कारण होती है, और ये जो क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। यहाँ पे बात हो रही है फादर ऑफ सोशियोलॉजी इज, यानी सोशियोलॉजी के जनक कौन है, यहाँ पे उनका नाम पूछा गया है। एक्सटेंशन का क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अगस्ट कॉम्टे। अगस्ट कॉम्टे जी को फादर ऑफ सोशियोलॉजी कहा जाता है। अगर सिंपल पूछता फादर ऑफ एक्सटेंशन एजुकेशन पूछता तो आंसर हमारा जेपी लिगन्स हो जाता, लेकिन यहाँ पे सोशियोलॉजी के बारे में पूछा है तो आंसर होगा अगस्टे कॉम्टे। आपको इसको याद रखना है, पूछा गया है कई सारी परीक्षाओं में। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह की हम बात करेंगे तो यहाँ पे बात हो रही है risk bearing ability depends on, यानी रिस्क बियरिंग एबिलिटी पर निर्भर करती है। ये इस प्रश्न में बात हो रही है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा नेट वर्थ। तो याद रखिएगा जो रिस्क बियरिंग एबिलिटी होती है वो नेट वर्थ पर डिपेंड करती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। यहाँ पे बात हो रही है स्टोरेज फंक्शन क्रिएट्स, यानी भंडारण यूटिलिटी को बनाता है। ये इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है और यूटिलिटी से हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आता है, आपकी परीक्षा में भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जानेंगे क्या होगा इसका सही आंसर। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा टाइम यूटिलिटी। आपको याद रखना है कि स्टोरेज से टाइम यूटिलिटी क्रिएट होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह पे। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे इंसेक्ट के लेग, लेग के पार्ट के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। यहाँ पे पूछ रहा है the basal part of insect leg is known as, यानी कीट के पैर का आधार भाग कहलाता है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एंटोमोलॉजी से हर एक एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस इंसेक्ट के लेग वाले टॉपिक को भी हमको समझना होगा। तो सबसे पहले तो हम जान लेते हैं क्या होगा इसका सही आंसर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा कॉक्सा, यानी कि basal part of insect leg जो होता है वो कॉक्सा कहलाता है। तो जानते हैं इंसेक्ट के लेग के बारे में हम। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे एक आ, मैंने रफ डायग्राम बनाया है इंसेक्ट के लेग के बारे में, यानी कि इंसेक्ट का जो पाँव होता है, कीट का जो पैर होता है, उसके अलग-अलग पार्ट्स को हम यहाँ पे जानेंगे, क्योंकि पार्ट्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जो रेड वाला दिख रहा है आपको, ये वाला, ये इंसेक्ट की बॉडी होती है। इंसेक्ट की बॉडी से जो पहला भाग जुड़ा होता है कीट के पैर का, क्योंकि पैर के भी अलग-अलग भाग होते हैं, तो पहला भाग जो होता है इसी को हम कहते हैं कॉक्सा। याद रखिएगा, इंसेक्ट की बॉडी से जो अटैच होता है उस पार्ट को कॉक्सा कहते हैं। और कॉक्सा के जस्ट बाद जो दूसरे नंबर पे जो पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं ट्रोकेंटर। इसको कहते हैं ट्रोकेंटर, जो ब्लू कलर से मैंने जिसको डार्क कर रखा है ये ट्रोकेंटर कहलाता है। और इसके जस्ट बाद वाला जो भाग होता है जो ब्लैक कलर का है, डार्क ब्लैक मैंने जिसको कर रखा है, इसको हम फीमर कहते हैं। फीमर, इसको हम फीमर कहते हैं। और इसके बाद फिर एक जो वर्टिकल में आपको जो दिख रहा है डार्क ब्लू, इसको हम टीबिया कहते हैं। ये पार्ट जो है ये टीबिया कहलाता है। और टीबिया के नीचे वाला जो हिस्सा है जो डार्क ब्लैक कलर में मैंने कर रखा है, तो इसको हम टार्सस कहते हैं। इसको हम टार्सस कहते हैं। पांच पार्ट हैं, अलग-अलग पार्ट हैं, सबको मैंने बताया है और उम्मीद करूंगा आपको समझ में आएगा। एक बार फिर से मैं बोल देता हूं, जो रेड वाला भाग है ये जो जुड़ा है, जो बी लिखा है, मतलब कि ये बॉडी का पार्ट है जिससे कॉक्सा अटैच होता है। इंसेक्ट के लेग का एक पार्ट है जिसको हम कॉक्सा कहते हैं, और जो येलो कलर का है। इसके बाद जो ब्लू कलर का है इसको हम बोलते हैं ट्रोकेंटर। और ब्लू कलर के बाद जो ब्लैक कलर का जो सर्कल है, डार्क कलर, इसको फीमर बोलते हैं। और उसके जस्ट बाद जो ब्लू कलर का है इसको हम बोलते हैं टीबिया। और सबसे नीचे वाला जो हिस्सा है इसको हम बोल देते हैं टारसस। ये पांच पार्ट हैं। आई होप आपको क्लियर हुए होंगे। चाहे तो आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। रफ डायग्राम है ये आपको समझाने के लिए। इंसेक्ट के लेग से क्वेश्चन आते हैं तो आपको इसको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की हम। यहाँ पे बात हो रही है लेपा यानी L E P A is a modified dash irrigation system. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे बात हो रही है एल ई पी ए यानी लेपा, इसको हम पढ़ सकते हैं कि परिवर्तित सिंचाई पद्धति है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाली परीक्षा के लिए। और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा स्प्रिंकलर। तो आपको याद रखना है जो एल ई पी ए यानी लेपा जो है वो स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम का ही एक मॉडिफाइड वर्जन है। और अब हम इसका पूरा नाम जान लेते हैं क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। तो एल ई पी ए का जो पूरा नाम है आपको याद रखना है। एल का मतलब है लॉ, ई का मतलब एनर्जी, पी का मतलब प्रिसीजन और ए का मतलब एग्रीकल्चर। तो पूरा नाम है low energy precision agriculture. Short में इसको हम एल ई पी ए यानी लेपा भी हम इसको कहते हैं, जो कि स्प्रिंकलर इरिगेशन का एक परिवर्तित रूप है। याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 की यहाँ पे बात करेंगे। बात हो रही है silver oak is a, silver oak एक है, क्लाइंबर, श्रिब और ट्री। तो आंसर यहाँ पे होगा ट्री। याद रखिएगा सिल्वर ऑक एक ट्री है। तो अब हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। इससे पहले हम पिछली वीडियो का एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था आई पी एन एस का पूरा नाम यहाँ पे पूछा गया था पिछली वीडियो में। तो उसका जो सही आंसर है वो है integrated plant nutrient system. Integrated plant nutrient system जो है सही आंसर है। अब हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसका सही जवाब आपको कमेंट में बताना है। क्वेश्चन है F C I was established in the year, यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जिसको हम भारतीय खाद्य निगम भी कहते हैं, वो किस साल में स्थापित किया गया था। इसका जवाब आपको कमेंट में देना है। सही आंसर नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आप अभी तक Agri Mantra चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही चाहें तो Agri Mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।